पीएम मोदी ने काशी से तीसरी बार दाखिल किया नामांकन। थोड़ी देर में झारखंड में विशाल जनसभा को करेंगे संबोधित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में नामांकन दाखिल करने के बाद झारखंड में एक बड़ी चुनावी रैली को संबोधित करेंगे। इसमें कोडरमा और गिरिडीह लोकसभा के एनडीए उम्मीदवार इस रैली में शामिल होंगे। पीएम मोदी की चुनावी रैली गिरिडीह के बिरनी होगी। कंगना ने मंडी को क्यों चुना? कंगना रनौत ने कहा कि मंडी की जनता का मेरे लिए प्यार मुझे यहाँ ले आया है। हमारे देश में महिलाएं हर क्षेत्र में अपनी पहचान बना रही हैं। कुछ दशक पहले मंडी में भ्रूण हत्या की घटनाएं अधिक होती थीं। आज मंडी की महिलाएं सेना, एजुकेशन और राजनीति के क्षेत्र में एक्टिव हैं। एक्ट्रेस ने कहा कि कांग्रेस पार्टी की राष्ट्र विरोधी मानसिकता देश के लिए चिंता का विषय है। काशी में एनडीए का शक्ति प्रदर्शन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में नामांकन दाखिल करने के बाद मंगलवार को एनडीए के नेताओं से मुलाकात की, जिसमें केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, अमित शाह, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और अन्य नेता शामिल थे। इस दौरान एनडीए के तमाम दिग्गज नेता वहां मौजूद थे। प्रधानमंत्री मोदी ने वाराणसी लोकसभा सीट से तीसरी बार अपना नामांकन दाखिल किया है। कंगना रनौत ने नामांकन पत्र किया दाखिल। हिमाचल प्रदेश के मंडी लोकसभा सीट से भाजपा उम्मीदवार कंगना रनौत ने नामांकन दाखिल कर दिया। इसके बाद उन्होंने कहा कि आज मैंने मंडी से नामांकन दाखिल किया है। सभी लोग बहुत उत्साहित हैं। ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। बहुत उत्साहित हूं और एक त्योहार की तरह माहौल बना है। यहां से ऐतिहासिक जीत होगी, एनडीए को मिलेगी जीत। प्रफुल्ल पटेल। वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नामांकन दाखिल करने के बाद एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि राहुल गांधी या विपक्ष के नेता चाहें जो कुछ बोलें, इससे कुछ भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। जनता जिस खुशी के साथ मतदान कर रही है और जो माहौल है वो पीएम मोदी और एनडीए की विजय का प्रतीक है। सुभाषा शर्मा ने दाखिल किया नामांकन। पंजाब के आनंदपुर साहिब लोकसभा सीट से भाजपा उम्मीदवार सुभाष शर्मा ने अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत भी मौजूद रहे। पीएम मोदी का मिशन सफल होगा। केशव मौर्य। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने प्रधानमंत्री मोदी के नामांकन पर कहा कि प्रधानमंत्री मोदी का भव्य रोड शो हुआ, ये पूरे काशी, उत्तर प्रदेश और देश को उत्साहित करने वाला था। प्रधानमंत्री मोदी का मिशन जरूर सफल होगा। पीएम मोदी एक पृथ्वी और एक भविष्य की बात करते हैं। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने पीएम मोदी को दी शुभकामनाएं। पीएम मोदी के नामांकन पर यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो में जाति, धर्म, संप्रदाय से ऊपर उठकर लोगों ने हिस्सा लिया।
आज का दिन ऐतिहासिक दिन है। हमारे दुनिया में नंबर 1 के पॉपुलर नरेंद्र मोदी जी का नामांकन पर्चा दाखिल हुआ है। हमें सौभाग्य मिला है कि उनके नामांकन पत्र दाखिल करने के कार्यक्रम में हमें शामिल होने का मौका मिला है। मैं इतना ही कहूंगा, आज आप देख रहे हैं पूरे चुनाव लोग इतने उत्साहित हैं कि कब वोटिंग करें, कब मोदी जी को मतदान करें। इसलिए 2014, 2019 सब रिकॉर्ड इस बार टूटेंगे। मोदी जी फिर एक बार प्रधानमंत्री बनेंगे और 400 पार ये आंकड़ा जाएगा।
महाराष्ट्र की सियासत क्या कह रही है?
महाराष्ट्र में 2 साल में जो हमने काम किया है, 10 साल में मोदी जी ने काम किया है, उस काम का सम्मान महाराष्ट्र की जनता करेगी। मिशन 45 सक्सेस होगा।
Opportunity for me even to be here, and I've been fortunate to be an NDA partner, and especially I'm personally adore and respect Modi ji. It continued our relationship, and it strengthened, it empowered, and whatever I could bring it to this, and whatever support, and this is this the amount of confidence which it is, it reflects. All of us came together, and we could see it's not of today. Since 2014 we had been, all of us would been saying this, that he would be the third time he should hold the position of the Prime Minister, which is doing.
Sir, how do you see Andhra Pradesh? How do you see Andhra Pradesh?
Andhra Pradesh is a clean sweep for NDA.
ही हम लोग की एकजुटता है और आज प्रधानमंत्री जी के समर्थन में पूरा एनडीए एक साथ उनके नामांकन में शरीक हुआ है और यही एकजुटता ही हम लोगों के लक्ष्य तक हम लोगों को लेकर जाएगी। और उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि जो 400 पार का प्रधानमंत्री जी के द्वारा दिया गया हम लोग का लक्ष्य सरलता से पार करेंगे। हर राज्य में जिस तरीके से एनडीए गठबंधन एक साथ हम लोग प्रचार कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ विपक्ष है जो बटा हुआ दिखाई दे रहा है। वायनाड में आप देख लीजिए जिस तरीके से राहुल जी के खिलाफ ही उनके घटक दल के नेता उतरे हुए हैं। आम आदमी पार्टी दिल्ली में साथ दे रही है, पंजाब में विपक्ष में है, तो बटा हुआ विपक्ष वही एनडीए की एकता।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.